दोस्तों, दुनिया में इस्तेमाल की जाने वाली कोई भी electrical मशीन हो या फिर हमारे घरों में लगी electrical मशीनें जैसे TV, fridge, motor, geyser, iron, fan, AC, ये सभी चीज़ें दो वायर सिस्टम पर चलाई जाती हैं। यानी हमें इन सभी उपकरणों को एक फेज़ देना होता है और एक neutral Phase wire के थ्रू करंट इन मशीन्स के अंदर जाता है और neutral wire से वही करंट इन मशीन से बाहर आता है और हमारी मशीन चालू हो जाती है, हमारी मशीन रनिंग कंडीशन में आ जाती है। और जितनी भी बिजली हमें इस लोड को चलाने में इस्तेमाल हुई है वो हमारा मीटर रिकॉर्ड कर लेता है, जिसका बिल हमें electrical डिपार्टमेंट को हर मंथ पे करना होता है। लेकिन दोस्तों, क्या कभी आपके मन में भी ऐसा क्वेश्चन आया है, क्या कभी आपने भी ये सोचा है कि क्या हम अपने घर के लोड को विदाउट न्यूट्रल भी रन करा सकते हैं? क्या हम सिंगल एक फेज़ और एक ground wire से अपने लोड को चालू कर सकते हैं? और अगर ऐसा करने से लोड चलता है तो क्या हमें bijli ka bill भी देना होगा? क्योंकि अभी हमने देखा कि Phase wire से करंट हमारी मशीन के अंदर जाता है और neutral wire से वो बाहर निकलता है और यही बाहर जाने वाला करंट मीटर को बताता है कि इतनी बिजली यूज़ में ली है। अगर हम न्यूट्रल ही नहीं लगा रहे हैं तो जितना भी फेज़ से जो करंट मशीन के अंदर जाएगा वो डायरेक्ट ग्राउंड में चले जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या हमारी मीटर की जो रीडिंग है वो बढ़ेगी, क्या हमें bijli ka bill देना होगा, क्या हमारी free energy हो सकती है, आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हम सभी के एरिया में, हम सभी की लोकेलिटी में, हम सभी की सोसाइटी में एक transformer तो आपने लगा हुआ देखा ही होगा। ये transformer होता है आपका थ्री Phase transformer और इसी transformer में से निकलते हैं चार वायर, तीन होते हैं Phase wire और एक होता है आपका neutral wire. अब यही चारों वायर इन खंभों के थ्रू हमारे घर के आसपास पहुंचा दिए जाते हैं गवर्नमेंट के थ्रू। तो यहाँ से एक बात तो क्लियर है कि जो भी हमारे घर पे फेज़ और न्यूट्रल आता है वो किसी ना किसी transformer से आ रहा होगा। तो इन्हीं खंभों में से एक फेज़ और एक न्यूट्रल हमारे घर को दे दिया जाता है, या किसी आपके फ्रेंड का घर है तो उसको भी इन्हीं तीन फेज़ में से कोई एक फेज़ और एक न्यूट्रल उसको भी दे दिया जाएगा। तो यहाँ तो हमें एक चीज़ क्लियर है कि फेज़ आ गया हमारे घर के अंदर, हमारी जो मशीनें थी वो रन करी और न्यूट्रल के थ्रू वो मीटर के होता हुआ दोबारा इस न्यूट्रल पर चला गया, दोबारा transformer का सर्किट कंप्लीट हो गया। तो ये तो हो गई हमारी नॉर्मल कंडीशन कि कैसे जो है हमारे जो लोड है वो रन करता है। बात करते हैं अपने मेन टॉपिक पर कि क्या हम फेज़ और अर्थ से भी अपने घर का लोड चला सकते हैं। तो जी हाँ, ऐसा करने से आपके घर का लोड चल जाता है। आप अगर Phase wire से और एक earth wire से अपने किसी लोड को रन कराएंगे तो उस कंडीशन में वो लोड रनिंग कंडीशन में आ जाएगा। क्योंकि गाइस अभी हमने देखा कि किसी भी लोड को, किसी भी मशीन को चलाने के लिए चाहिए होता है करंट। एक Phase wire तो कंपलसरी है क्योंकि करंट उसके अंदर जाना चाहिए और करंट जाता है मशीन के अंदर Phase wire से और neutral wire से निकलता है करंट बाहर की तरफ। अगर हम neutral wire ना लगाएं तो वो जो बाहर निकलने वाला करंट है वो हमारे ग्राउंड में चले जाएगा। तो यहाँ से भी हमारा जो सर्किट है वो कंप्लीट हो जाता है ईजिली। जो भी करंट का फ्लो है मशीन के अंदर पॉसिबल हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारा लोड है आसानी से चल जाता है। तो आपने ये चीज़ पुराने टाइम पर नोटिस भी करी होगी कि आपके रूरल एरियाज़ में और आपके सिटी एरियाज़ में जो भी गवर्नमेंट के थ्रू ये थ्री फेज़ की वायर खंभों पर जाती थी वो अनइंसुलेटेड होती थी। इन्हीं अनइंसुलेटेड वायर्स पर बहुत सारे लोगों ने काफ़ी बार एक जो है एक अलग से सर्किट बना रखा होता था। मीन्स एक वायर इस फेस पे कनेक्ट कर देते थे और दूसरी वायर को अपने नल पर कनेक्ट कर देते थे, जिसकी वजह से जो आपका घर का लोड था वो चालू हो जाता था। तो इस कंडीशन में होता क्या था कि जो फेस था वो तो हमें सर्किट से मिल गया और जो हमारा आउटपुट था, जो भी हमारा एग्जिट हो रहा है करंट, वो हमने नल से कनेक्ट कर दिया या किसी में भी अर्थ में कनेक्ट कर दिया, जिसकी वजह से जो हमारे पूरे घर का लोड था आसानी से चल जाता था। तो उस टाइम पर जो गवर्नमेंट को जो चोरी थी वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती थी। तो इसी चोरी को रोकने के लिए उन्होंने जो भी हमारे घर के पास अब वायर लगा दिए गए हैं उनके ऊपर इंसुलेशन लगा दिया है ताकि कोई भी ऐसा कर ना कर पाए। लेकिन दोस्तों हम अपने घर के अंदर भी तो ऐसा कर सकते हैं, किसी भी एक पॉइंट से फेज़ लेकर उसको अगर अर्थ से कनेक्ट कर दें तो उस कंडीशन में भी तो हमारा लोड चल ही जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस कंडीशन में भी आज के टाइम पर आपको बिल देना पड़ेगा, क्योंकि होता क्या था कि पुराने टाइम पर जो हमारे मीटर्स होते थे वो हमारे दूसरे मीटर्स होते थे, जिसे हम कहते थे मैकेनिकल मीटर, जिनके अंदर एक डिस्क लगी होती थी वो रोटेट करती थी। तो उस कंडीशन में ऐसा करा जाता था तो वो हमारी मीटर की रीडिंग को मेज़र नहीं कर पाते थे, कितनी बिजली यूज़ में हो रही है वो नहीं ले पाते थे। लेकिन जो आज की टेक्नोलॉजी यूज़ में ली जा रही है, हम सभी के घरों में एक digital meter गवर्नमेंट के थ्रू लगाया गया है। ये जो digital meter है काफ़ी स्मार्ट मीटर होता है, इसके अंदर आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। और जितनी भी बिजली अगर आप ऐसा डायरेक्ट अर्थ से कनेक्ट कर कर भी यूज़ में लेंगे तो हर एक यूनिट की रीडिंग वहाँ पर मेज़र होती है और मीटर को ये भी पता चल जाता है कि ये इलीगल है। और यहाँ पर आपको electricity का बिल जो है वो हंड्रेड परसेंट देना होगा। लेकिन गाइज ऐसा करना आज के टाइम पर इलीगल है और गवर्नमेंट ने काफ़ी मेजर्स लिए हैं इस चीज़ को रोकने के लिए। तो आप ऐसा बिल्कुल ना करें, जो भी रिक्वायरमेंट है आपकी उसके अकॉर्डिंग ही अपने लोड को रन कराएं और जो भी आपका मीटर का बिल है उसे पर पर मंथ आप गवर्नमेंट को पे करें। तो आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट मेरे को क्लियर करना था कि क्या ऐसा करने से लोड चलता है, तो बिल्कुल ऐसा करने से लोड चलता है। क्या हमें electricity का बिल देना होगा? तो जी हाँ, आपको electricity का बिल भी देना होगा, लेकिन ऐसा ना करें। तो आई होप गाइस वीडियो आपको नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। जैसे अर्थ अपने अंदर कितना करंट ले सकती है, अभी हमने देखा कि हमने जो था उस करंट को ग्राउंड में दे दिया या वो जो जाने वाला करंट है ग्राउंड में चला गया, लेकिन अर्थ अपने अंदर कितना करंट ले सकती है, कोई तो लिमिट होगी। तो ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then thank you.